Hey guys, hi, welcome back to my channel. Guys कैसे हो आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे। तो गाइस बहुत से लोगों के दिमाग में ये चीज़ होती है कि menstrual cup जब बाई करना है तो उनका size क्या लें। बहुत से लोगों के दिमाग में होता है कि क्या size लेना चाहिए, मेरा क्या size होगा और जो मैं बाई कर रही हूँ वो सही है या नहीं सही है। तो गाइस मैं बता दूँ कि menstrual cup में दो size आते हैं, एक लार्ज आता है और एक स्मॉल आएगा। तो यहाँ पे जब आप menstrual cup बाई करने जाओगे तो आपको साइड में वहाँ पे मेंशन होगा कि ये जो इसकी जो है ये लार्ज है कि स्मॉल है। तो लार्ज और स्मॉल में आपको सेलेक्ट करना है। अब बात ये आती है कि आपको लार्ज चूज करना चाहिए या स्मॉल चूज़ करना चाहिए। तो गाइज़ बता दूं कि बहुत से लोगों के जो पीरियड्स होते हैं तो उसमें बहुत से लोगों को हैवी फ्लोइंग होती है, जैसे कि बहुत सारी ब्लीडिंग होती है बहुत। तो ये खुद को पता होता है कि आपको कितनी ब्लीडिंग होती है, ज़्यादा ब्लीडिंग होती है कि कम ब्लीडिंग होती है। तो उस हिसाब से आपको menstrual cup चूज़ करना चाहिए। अगर आपको लगता है कि आपके पहले तीन से चार दिनों में ब्लीडिंग बहुत ज़्यादा होती है तो आपको डेफिनेटली लार्ज के साथ जाना चाहिए। और अगर आपको लगता है कि नहीं, आप ज़्यादा ब्लीडिंग मुझे नहीं होती है तो स्मॉल के साथ डेफिनेटली आप जा सकते हो। तो menstrual cup को चूज़ करने पर ये बात ज़रूर ध्यान रखिएगा कि आपको लार्ज लेना है कि स्मॉल लेना है। इसके अकॉर्डिंग कोई भी क्वेरी हो, क्वेश्चन हो, आप मुझे इसमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, मैं इसका आंसर करूँगी। वीडियो अच्छी लगती है, छोटा सा था वीडियो तो लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब शेयर एंड कमेंट नहीं किए तो ज़रूर करिएगा। और menstrual cup के अकॉर्डिंग कोई क्वेश्चन है तो ज़रूर पूछिएगा। Thank you, bye.